हलो एब्रिवान क्लास नाइन्थ मैथमेटिक्स चैप्टर टू यानि पॉलिनोमिल चलना था हमारा और एंसे इटी की न्यू बुक में यह जो एक्सरसाइज हम करेंगे वह एक्सरसाइज 2.3 दे रखी है कॉश्चिन नमबर 4 करेंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा तो देखिए हम इसको दो तरीक से कर सकते हैं एक तो हम कर सकते हैं इसको फैक्टर थ्योरम से और दूसरा कर सकते हम यहां पर मेडल टम स्प्रेट से ठीक है तो यहां पर हम मेडल टम स्प्रेट से ही इसको फैक्टराइज करेंगे तो देखिए हम क्या करते हैं जो में जो कोफिशेंट होता है उसको और जो लास्ट टर्म जो एन दोनों को मल्टिप्लाई करके देखते हैं देखी यह पर 12 है यहां वन है 12 max कितना आएगा 12 और वन को मल्टिप्लाई करने पर आएगा देखे 12 अब हमें ऐसे दो नंबर चाहिए कि जिनका प्रॉड़क्ट या मल्टिप्लिकेशन करने पर आना चाहिए 12 और उनको जोड़ने पर आना चाहिए कितना सबसमय है तो फस्ट और लास टर्म एसे में लिखेंगे मिदल टर्म को तोड़ पार्ट में लिखने वाल एक टो एसे नंबर देखीए देखी अगर मैश फॉर है और मैश सघ केट09 ये आ जाएगा कितना माइनस का 7 हमें माइनस 7 ही चाहिए और माइनस 4 को माइनस 3 से मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 12 12 ही चाहिए multiply करने पर तो हमें दो टर्म मिल जाएंगे एक माइनस 4 और एक माइनस 3 देखिए कैसे लिखेंगे इसको 12x स्कॉयर को हमना ऐसे लिखा यानि 12x स्कॉयर ठीक है 인द दोनों में से कुछ common आ सकता है यह तो इन्टो टो थोई एक स्कॉयर का मतलब एक स स्कॉयर का मतलब और edge को मन ले लिया ठीक है क्या बचेगा 12 का मतलब लें लिए वहार कूँ लिया अंदर कितना बचा 3 x square में से 1x बाहर लिया, अंदर कितना बचा? x, minus है, minus लगा दिया, 4x पूरा हम common ले चुके हैं, क्या बचा? कुछ नहीं बचा, 1 बचा, ठीक है? इसको अंदर multiply करेंगे, तो देखे, इतना ही आना चाहिए, यह आप cross check कर सकते हैं, अब यहां देखे, minus 3x plus 1, इन दोनों में से कुछ common ले सकते हैं, देखे, यहां से कुछ भी common नहीं ले सकते हैं, तो हम one common ले सकते हैं, और अगर पहले ही minus का हो, तो पहले ही हम minus लगा लेते हैं, कुछ common नहीं तो one common है, ठीक है? अब लगा देंगे bracket, अब एक बात ध्यान रखिए आप, कि जब हम minus बाहर लेते हैं, कि नहीं दो टर्म से, यह तीन टर्म से, यह चार टर्म से, तो minus बाहर लेने का जो bracket के अंदर जो भी हम term लिखेंगे, उनके सब के sign change हो जाते हैं, opposite sign लगते हैं, minus 3 में से minus 1 लिया, तो क्या बचा? 3x, ठीक है? x था, x को हमने as it रहने दिया, minus को हमने बाहर ले लिया, अब plus 1, इस में से भी तो हमने minus बाहर लिया है, plus 1 का मतलब क्या होता है, minus 1 into minus 1, तब जाके plus 1 आएगा, तो जो हमने minus बाहर लिया, तो अंदर क्या बचेगा? minus का 1, ठीक है? यहाँ आप confuse मत होना, मैंने आपको फिर बताया था, अगर आप बाहर जो लिखा है, इसको bracket से multiply करेंगे, त minus 1 था, minus का 1, ठीक है? इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं, इसको यहाँ पर मैं line लगाता हूं, ताकि आप इसमें confuse ना हो, ठीक है? अब देखिए, यह दो bracket हमारे same आ गए, यह दो bracket same आने ही चाहिए, यही इस question के पहचान है, अगर यह दो bracket same नहीं आए तो इसका मतलब आप आपने factor लेने में या common लेने में कोई गलती करी है, ठीक है? अब जो दो bracket same आगे, उनको हमने लिख दिया एक बार, यानि कि 3X minus 1, जो दो bracket same थे एक बार लिख दिया, और जो यहाँ और यहाँ बचा, उसको अगले bracket में लिख देंगे, यानि कि 4X minus 1, ठीक है? यह इसका factorize हो इसमा multiply थे माइनस 1 वो लिखा, ठीक है? इस तरह से part first हमारा complete हो गया, यह हमारा factorize हो गया, अब करेंगे part second, यहाँ पर 2X square plus 7X plus 3, यहाँ पर भी हम first term का coefficient 2, last term का 3, इन दोनों को multiply करके देखते हैं, कितना आएगा? 2 into 3 आएगा, कितना? 6, अब हमें ऐसे दो number चाहिए, कि जि और निया घटाने पर आएगे, कितना? 7, तो हमें इक काम करें, 6 plus 1 ले ले, 6 plus 1, कितना आएगा? 7 आजाएगा, और 6 into 1 करेंगे, तो कितना आएगा? 6, ऐसे ही हमें number चाहिए, जिनका product कितना आए? 6 आए, और जोड़ने पाना चाहिए, कितना? 7, तो लिख देते हैं, first term और last term को ऐसे ही रहने देंगे, यानि 2 x square को ऐसे ही लिखा, और 7 x की जिए हम क्या लिख देंगे? 6 x plus 1 x, या सिर्फ x भी हम लिख देंगे, 6 x plus x कितना आएगा? 7 x, और last term को हम as it रहने देंगे, अब देखिए, common लेने की बारी आई है, 2 x square और 6 x, इन दोनों से क्या common ले सकते है देखिए, आपको मैं यहाँ पन एक और थोड़ा सा expand करके बताता हूँ, जैसे 2 x square का मतलब क्या है? 2 x square का मतलब है, 2 x x, plus 6 x का मतलब क्या है? 2 x 3 x, और इसको ऐसे ही रहने देते हैं, plus x plus 3, देखिए, इस वाली step को आप डारेक्ट, इसकिप भी कर सकते हैं, आप डारेक्ट देखो, यहाँ पर देखिए, 2 x, और यह 2 x, यह 2 x, और यह 2 x, कॉमन है, यहाँ आप आप आसानी से आप कॉमन ले सकेंगे, किसी को दिक्कत ना रहे, इसलिए मैं यहाँ पर expand करके लिख दिया, 2 x ले ले बाहर, क्या बचा? x बचा, plus 2 x ले चुके हैं बाहर, क्या बचे का 3, अगले bracket में देखो, यहाँ plus x है, plus 3, इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो 1 हमने बाहर ले लिया, bracket लाएंगे, क्या लिखेंगे, x plus 3, sign change होगा नहीं, plus के हैं दोनों, तो plus ही रहने दिया, 1 और दोनों को ऐसे ही लिख दिया, ठीक है, अगर दोनों minus के होते, तो minus बाहर लेता, bracket के अंदर plus के लिख देता, अब दोनों bracket सेम है, जो दो bracket सेम होते हैं, उसको हम एक बाहर लिख देते हैं, और जो इस bracket से पहले बचा, उसको लिखा, bracket में 2x, plus इस से पहले 1 है, तो plus का 1, ठीक है, इस तरह से हम factorize करते हैं, middle term split के द्वारा, तो part second हो गया, अब करेंगे, part third, part third में देखिए, 6x square plus 5x minus 6, यहां पर देखिए, first term का coefficient 6, और last term है, हमारी minus के 6, अगर हम multiply करते हैं, तो देखिए, 6 into minus 6, कितना आएगा, 6, 6, जब 36 होता है, multiply करके आए, कितना minus का 36, क्योंकि हम minus है, अब ऐसे दो number देखने है, जिनको जोडने है, घटाने पर कि देखिए, जैसे 9, 4, जब 36 होता है, 9, 4, जब 36 होता है, और 9 minus, अगर मैं 4 करता हूँ, तो कितना आता है, 5 आता है, ठीक है, तो वही हमें चाहिए, 5, यानि कि 9 को अगर हम minus 4 से multiply करेंगे, कितना आगा, minus का 36 आ जाएगा, तो हमें यहां से यह दो factor मिल जाते हैं, ठीक है, तो 9x minus 4x, लास्ट माइनस 6 है, उसको ऐसे ही लिख देंगे, ठीक है, 9 में से 4 को कटाएंगे, तो 5 बचेगा, और 9 को into करेंगे, minus 4 से तो 36 आएगा, minus का, जो कि हमें चाहिए भी, तो क्या करेंगे, आप देखिए, इन दोनों में से कुछ common ले सकते हैं, 6 होता 3 into 2, और 9 होता 3 into 9 यानि कि दोनों में 3 तो common है, x square x into x होता है, और x यहां पर है, तो दोनों से x भी बाहर ले सकते हैं, bracket लगाया, 6 क्या था 3 into 2, 3 बाहर ले चुको हैं, क्या बचा 2, और x square x into x, 1x बाहर ले लिए, क्या बचा x, प्लस 9x में से 3x ले लिए, यानि अंदर बचेगा, 3 बचेगा क्योंकि x हम बाहर ले चुके हैं, bracket बंद, अब देखे, इन दोनों में minus common है, एक तो हमने minus ही ले लिए बाहर, और दोनों 2 के factor है, 2 हमने बाहर ले लिए, क्योंकि 4 होता है, 2 into 2, और 6 होता है, 2 into 3, तो 2 ले लिए दोनों में से, minus 2 ले लिए बाहर, क्या बचेगा, 2x, ठीक है minus 2 को 2x से करेंगे, इतना आएगा, minus हम बाहर ले चुके हैं, क्या बचेगा यहाँ पर अंदर, plus, यानि की 3, minus 2 को 3 से करेंगे, तो minus 6 आएगा, ठीक है, दोनों में से, हमने minus common लिया, दोनों में 2 common लिया, जो बचेगा bracket के अंदर हमने यहां लिए लिए, अब जो दो bracket सेम है उनको हम क्या करेंगे, एक बार लिख देंगे, यानि 2x plus 3 हमने एक बार लिखा, और जो bracket के बाहर, यानि कि यहां पर है, 3x, और इधर क्या है, minus 2, उसको हम अगले bracket में लिख देंगे, इस तरह से part 3 complete होगे, अब देखते है, part 4, part 4 में देखिए, first term का coefficient 3, और last term है, minus 4, यान यहां पर कोई नमबन नी तो 1, minus का 1, ध्यान दीजी, आप अगर कोई multiply करके माइनस में, तो जो दो हम यह factor लिखने वाले है, वो एक plus का होगा, और एक minus का होगा, ठीक है, अगर हम ऐसा करें, minus 4x plus 3x लिखें, तो कोई दिक्कत वाली बात रहेगी, minus 4 को 3 से multiply करेंगे, minus 12 जी आप minus का हमें चाहिए, यहां पर, तो 4x और 3x में से हमने minus 4 से पहले लगाए, क्योंकि 4 बढ़ा है, तो 4 का ही sign आएगा, ठीक है, last of minus 4 है, हमने यहां पर लिख दिया, दोने से common लिया, क्या common ले सकते है, x common ले सकते हैं, क्या बचेगा, यहां पर बचा 3x minus 4, इन दोने म से एक बाल लिख लिया, अगले ब्रैकेट में यहां और यहां जो लिखा, यहां जो लिखा है, वो लिख देंगे, x plus 1, ठीक है, इस से पार्ट 4 भी हमारा complete हो गया, ठीक है, तो question number 4 हमारा complete हो गया, I hope कि आपको इस समझ में आया होगा, मिलते हैं next video में question number 5 के साथ, ओके, thank you